हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं जो यह PBKS वर्सिस GT की टीम के बीच में यानि कि पंजाब Kings वर्सिस गुजरा Titans की टीम के बीच में जो यह IPL का 18 मैच खेला जाएगा इसके बारे में हम ल जाएगा तो इस venue के बारे में आपको आगे बताऊंगा उससे पहले हम लोग इस मैच से रिलेटर कुछ और important बातें जान लेते हैं तो दोस्तों पहले हम लोग यहाँ पे दोनु टीम का recent form देखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों पहले हम पंजाब की टीम के recent form की बात करें तो GT की टीम ने जो अपने last 5 मैच खेले हैं उसमें से 4 जीते हैं और last मैच यहाँ पे हारी है तो यह दोनों टीम का recent form आपके सामने है आप देख सकते हैं आप उसके बात दोस्तों आप है head to head मैच इसकी बात करें तो दोनों टीम ने अभी तक head to head में 2 मैच खेले हैं जिसमें द अलाबा दोनों ही दोस्तों जो मैच जीते हैं दोनों टीम ने वो दोनों ने ही chasing करते हुए जीते हैं तो आप यह चीज़ यहाँ पे देखके चल सकते हैं उसके अलाबा दोस्तों यहाँ पर point table की बात करें तो इस series में यहाँ पर दोनों ही team ने तीन-तीन मैच खेले हैं जि इस venue के बारे हम बात करें तो first inning का average score 166 कर आए, second inning का average score 165 कर आए और जो team यहाँ पर toss जीतेगी वो यहाँ पर balling करने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जो team toss जीतती है, वो पहले balling ही ज्यादा करती है, क्योंकि इस venue पर chasing करना थोड़ा सा आसान होता है, तो यह चीज आप यहाँ 10 match खेले गए हैं, तो उसमें से अगर आप देखेंगे, तो 50 wicket यहाँ पर pacer को मिले हैं, 68 wicket spinner को मिले हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते, pacer के मुकाबले spinner ने जादा अच्छा किया है, उसके अलाबा दोस्तों जो recent match खेले गए हैं, इस venue पर, आप उसका यहाँ पर score card भी चेस नहीं कर पाई है, यहाँ पर कोलकाता की टीम, चेस करते हुए सिर्फ 146 बना पाई है, तो यह match पहले बेटिंग करने वाली टीम ने जीता है, उससे पहले दोस्तों इस venue पर सयद मुस्ताक अली ट्रोफी के भी दो match खेले गए हैं, अगर आप उनमें भी देखेंगे य जीती है, तो दोस्तों overall अगर बात करें, तो यह balance विकेट है, तो आप लोग एक balance विकेट मान कहीं टीम बनाना, तो आपकी एक अच्छी टीम बन पाईगी, तो दोस्तों अब हम लोग चलते हैं, अपनी team create करने, तो दोस्तों अभी जो अपनी team create करेंगे, वो last match की playing 11 के हिस आप लोग अपनी team create करने आएंगे, तो विकेट कीपिंग में आपको काफी अच्छे option मिलने वाले हैं, यहाँ पर Matthew Wade है, अगर खेलते हैं, तो small league लिए best option रहेंगे, पर अभी खेल नहीं रहें, तो इनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते हैं, दोस्तों इनके अलावा जितेश सर्मा, काफी अच्छे option है, record काफी अच्छा रखते हैं, पर इस series में कुछ खास नहीं किया है, पर दोस्तों ये भी एक differential pick बन सकते हैं, आप लोग try करना चाहें, तो इनको भी small league में भी कर सकते हैं, एक अच्छे option है, उसके अलावा रिदमान सा, तो safe option की बात करते हैं, उसके अलावा दोस्ते हैं, पर पीसिंग, इन्होंने भी ठीक टाक किया है, तो अगर आप लोग try करना चाहें, तो इनको भी कर सकते हैं, ओपनिंग पर दिखेंगे, और ये ठीक टाक बले बाज़ा, तो try करना चाहें, आप कर सकते हैं, हलाग के wicket keeping यहां से जितेश सर कर रहे हैं, पीसिंग नहीं कर रहे हैं, तो आप यह की यहां पर देखके चलना, अब दोस्तों आप हम चलें, पैटिंग सेक्शन में, तो यहां पर मैं सिकर दवन को लूँगा, recent form काफी अच्छा है, काफी अच्छा परफॉर्मिशन होने किया है, उसके अलावा सुमन गि इनका भी दोस्तों रिकॉर्ड काफी अच्छा है, head to head when you record भी इनका अच्छा है, और recent form भी काफी अच्छा है, तो सुमन गिल और सिकर दवन मश्ट पिक नहींगे, इनको लेके ही चलना है, उसके अलावा दोस्तों डेविड मिलर इस मैच में काफी अच्छी डिफ्रेंसल बन सकते हैं, क्योंकि इनका अगर आप देखेंगे तो इस सीरीज में उतना कुछ खास नहीं किया है, तो लोग इनको नहीं ले रहा है, पर दोस्तों काफी अच्छे बल्लेवाज हैं, काफी अच्छी हिटिंग करते हैं, अगर यहाँ पर गुजरात की टीम फर्शन में बै अगर यहाँ पर गुजरात की टीम पहले बैटिंग करती हैं, तो फिर हम लोग यहाँ थोड़ा अलग करने के लिए सुदर्शन की जगा आपे मिलर को भी ट्राई कर सकते हैं, हाला कि मिलर का यहाँ बैटिंग ओर्डर थोड़ा सा नीचे रहता है, तो इस वजह से मैं फ्ल कोई खेलने वाला है नहीं, अब इना मनुहर उतने अच्छे पिक रहेंगे नहीं, तो मनुहर को आप लोग जी एल में ट्राई कर सकते हैं, अब यहाँ पर दूस्तों आल राउंडर सेक्षन में चलें, तो यहाँ पर लिवेंग इस ट्राउन काफी अच्छे उप्सन हैं, इस सीजन में नहीं खेलें, पर प्लेयर काफी इंपोर्टन है, बॉलिंग बेटिंग दोनों कराते हैं, तो काफी अच्छे प्लेयर, उसके अलाबा दूस्तों हार्ट देख पांड जया, लास्ट मैच नहीं खेले, पर इस मैच में यह खेलने वाले हैं, मुझे लगता इस म सनाका अगर दूस्तों खेल जाते हैं, तो अच्छी पेक यह भी रहेंगे, राउल तेवेट यह जियल पेक है, जियल में ट्राई कर लेना, सिकंदर रजा प्लेयर के लिए बिर में आते हैं, तो काफी अच्छे प्लेयर हैं, और इंपोर्टन हो जाएंगे, उसके अलाबा विजय संकर, दोस्तों इस सीरी में विजय संकर ने भी अच्छा खाजा की है, पर मैं इनको स्मॉल लीग में नहीं ले रहा हूँ, पर आप लोग जियल में इनको ट्राई कर सकते हैं, उसके अलाबा दोस्तों रिसी धवन अगर यह खेलते हैं, तो काफी अच्छे उप्शन पर दोस्तों प्लेयर काफी सांदार है, डियल में जरूर ट्राई कर लेना काफी अच्छे उप्शन है, तो फिलाल की दोस्तों मैं यहां पर स्मॉल लीग के लिए बात करूँ, तो मैंने यहां पर हार्दिक पांडिया सेम करन इन दोनों को लिया है, अब यहां पर हम चलते बॉलिंग सेक्षन में, तो बॉलिंग सेक्षन में दोस्तों काफी अच्छे आपको उप्शन मिलने वाले हैं, रबाडा खेलते हैं तो इंपोर्टेंट रहेंगे, इनको हम चलूर लेके चलेंगे, पर अभी यह लास्ट मैच नहीं खेले हैं, तो फिलाल के लिए मैं इनको हमा समी, किसी भी इनिंग में इनकी टीम बॉलिंग करें, काफी अच्छे आप्शन रहेंगे, तो मैंने आपे समी को भी लिया है, उसके अलावा दोस्तों राहूल चेहर भी इस मैच में काफी अच्छी पिक बन सकते हैं, क्योंकि इन्होंने रीसेंट में उतना अच्छा प काफी अच्छा है, और विकेट टेकिंग बॉल आ रहेंगे, तो मैंने यहाँ पे अलजारी को भी लिया है, उसके अलावा दोस्तों नाथन इलेस, काफी अच्छा इन्होंने भी पर्फॉर्मेंस किया है, और एक विकेट टेकिंग बॉल आ रहें, और यह थोड़ी बहुत दोस्तों बेटिंग भी कर लेते हैं, तो यह भी अच्छे उप्सन रहेंगे, तो फ्लाल के लिए मैं यहाँ पे नाथन इलेस को भी लेके चल रहा हूँ, आप लोग चाहें तो इनकी जगापे किसी और को भी ले सकते हैं, हाला कि दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक चेंज कर देके चल सकते हैं, फिर यह एक डिफ्रेंसल पिक बन जाएंगे और काफी अच्छे उप्सन है, तो फिलाल के लिए तो मैंने आपे नाथन इलेस को लिया है, पर आफ्टर टॉस मैं यह चैंज कर सकता हूँ, उसके अलावा दोस्तों नीचे बात करें, तो सिवह मावी मौक ट्राइवल उप्सन रहेंगे, यास दयाल जीएल पिक रहेंगे, जीएल में ट्राइ करना, बाकी नीचे अभी कोई खेला नहीं है, तो इनके बारे में ज्यादा बात नहीं करते हैं, तो राठी को जीएल में ट्राइए आप लोग कर सकते हैं, तो जीएल में आप लोग एक CBC के काफी अच्छे option है, यहाँ पर आपके पास सिखर धवन एक option है, सुमन गेल का एक option है, सेम करन option है, हार्दिक पांडिया का एक option है और यहाँ पर रासिद खाल, तो यह पांच अच्छे option है CBC के, तो फिलाल की दोस्तों मैं यहाँ पर बात करूँ, तो मैं यहाँ पर अप से करने की सोच रहा हूं तो फिलाल के दोस्तों मैं अपना यहाँ पे वीची राशित के साथ जा रहा हूं पर यहाँ पर हार्देग सुमनगेल सिकरदवन यह तीनों भी सी वीची के काफी अच्छो आपसने आप लोग इन में से भी किसी को भी कर सकते हैं, तो फ्लाल के लिए मेरे यहाँ पर कैप्टन सेम करने हैं, वाइस कैप्टन रासित खान है, अगर इस टीम में दूस्तों कुछ भी चैंज होगा, तो आफ्टर टॉस आपको अपने टेलीग्राम पर बता दूँगा, तो उसके लिए आपको मेरे टेलीग्राम स इसी वीडियो के, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ पूरा वीडियो वाच करने के लिए, ठैक्यू सो मज़ दोस्तों,